काली मिर्च की चाय के फायदे के ज्याता चाय पीने से भी हमारी बॉडी में रिफसान होता है अगर आप अपनी चाय के अंदर अगरक और इलाइची का सेवन करते हैं तो उसका सिर्फ स्वाथ बढ़ता है लेकिन अगर आप अपनी चाय के अंदर काली मिर्च का सेवन भी करते हैं तो वो बहुत ही ज्यादा healthy बन जाती है. जानते हैं, आज ऐसे ही कुछ वायदे काली मिर्ष से बनी चाय के बारे में. Tip No. 1 काली मिर्ष से बनी चाय का सेवन करने के लिए ज़रूरी है कि आप काली मिर्ष का सेवन करने का तरीका जान ले. आपको हर दिन के अंदर के वर 500 mg से लेकर एक ग्राम तक ही काले मिर्च का सेवन करना चाहिए क्यूंकि इससे ज्यादा सेवन करना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है काले मिर्च की चाय को बनाने के लिए एक कप पानी के अंदर 2-4 काले मिर्च के दानों को डाले और उसके अंदर थोड़ा सा अधरक डाले इस पानी को 2-3 मिर्च तक उबाले चानने के बाद इसमें शहत मिला कर इसका सेवन कीजे यह आपकी सेहत को और भी ज्यादा अच्छा बनाएगा टिप नमबर 2-5 काले मिर्च से बनी हुई चाय के अंदर भाली मातरा में एंटी आक्सिडेंट तत्व पाये जाते हैं जो फ्री रेडियेकल से हमारे शेरील को बचाते हैं साथी साथ हमारे शेरील को अंदर से मजबूती भी देते हैं टिप नमबर 3 हमारे इम्मिन्टी सिस्टम को अच्छा बनानी के लिए काली मिर्च की चाय बहुत ही एक प्योगी मानी जाती है अगर आप काली मिर्च की चाय का सेवन नेवित रूप से करते हैं तो सर्दी, जुखाम, बुखार, गले की खराज जैसी बिमारियां आपको छूब भी नहीं पाएंगी टिप नमबर 4 पेट के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी मानी जाती है काली मिर्च की चाय खाना खाने के बाद अकसर वक्त बेवक्त गैस, अपच और कप्स की प्रॉब्लम हो जाती है इन साही प्रॉब्लम से निजाद पाने के लिए आपको काली मिर्च की चाय का सेवन दिन में दो बार जरूर करना चाहिए टिप नमबर फाइफ, लिवर को सुरक्षित रखने के लिए और लिवर के अंदर बाय लामक जूस को बनाने की किरिया को तेज करती है काली मिर्च की चाय साथ ही साथ हमारे मूँ में लार बनाने की प्रकिरिया को भी अच्छे तरीके से प्रकिर्ती मिलाती है काली चाय इसलिए अगर आप काली मिच्की चाय का सेवन करते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए काफी बेनिफिशिल रहेगा इन सारी टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेर करिये मेरी ब्यूटी और हेल्से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजे तब तब मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ